नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि की सातवीं किस्त आगामी नवंबर या दिसंबर माह में आने वाली है। इस योजना के तहत 11 करोड़ से ज़्यादा किसानों के खाते में दो दो हज़ार रुपये आएंगे। बता दें कि मोदी सरकार ने अब तक दो दो हज़ार रुपये की छठी किस्त किसानों के खाते में जमा की है। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना की शुरुआत पीएम मोदी ने 24 फरवरी 2019 को की थी। बता दें कि अगर आपने अपने आवेदन कर दिया है और अपने आवेदन की स्थिति जांच करनी है तो आप P M Kisan dot G O V dot in के वेबसाइट पर जाएं। शारदीय नवरात्र पर्व को लेकर कलश स्थापना आज। शारदीय नवरात्र पर्व को लेकर रांची सहित राज्य भर में उत्साह का माहौल है। भक्तों के द्वारा विभिन्न पूजा पंडालों और घरों में शनिवार को कलश स्थापना की जाएगी। बता दें कि संक्रमण काल के मद्देनजर इस बार अधिक से अधिक लोग घरों में मां दुर्गा की प्रतिमा स्थापित कर पूजा अर्चना करने की तैयारी कर रहे हैं। बता दें कि कलश स्थापना का शुभ मुहूर्त 17 अक्टूबर को सात बजकर छियालीस मिनट से नौ बजकर बारह मिनट प्रातः काल कलश स्थापना करना सबसे अच्छा रहेगा। इस दिन अभिजीत मुहूर्त ग्यारह बजकर अड़तीस मिनट से दोपहर बारह बजकर छब्बीस मिनट पर होगा, जो कि इस समय भी कलश स्थापना की जा सकती है। झारखंड के सिमडेगा जिला में दुर्गा पूजा समिति ने साफ कर दिया है कि प्रशासन का अड़ियल रवैया बना रहा तो जिला में कहीं भी मूर्ति पूजा नहीं होगी। दुर्गा पूजा धार्मिक शास्त्रों के आधार पर होगी, न कि सरकार और प्रशासन के दबाव में। प्रशासन जबरन कुछ नियम थोप रहा है, जिसकी वजह से जिले की सभी पूजा समिति ने इस बार मूर्ति पूजा नहीं करने का निर्णय लिया है। बता दें कि समिति ने कहा है कि दुर्गा पूजा को लेकर सरकार ने जो गाइडलाइन जारी की है उसके मुताबिक पूजा करना संभव नहीं है। रांची में मास्क कैंपेन की हुई शुरुआत। कोरोना वायरस संक्रमण की रोकथाम को लेकर रांची जिला प्रशासन कई तरह की जागरूकता अभियान चला रही है। इसी कड़ी में घर से बाहर निकलते ही मास्क पहनने के लिए लोगों को प्रेरित करने के उद्देश्य से जिला प्रशासन ने मास्क लगाकर सेल्फी लेने संबंधित एक जन जागरूकता अभियान की शुरुआत की है। बता दें कि हैशटैग Ranchi with mask नाम से शुरू हुई कैंपेन में आप खुद का मास्क लगाकर सेल्फी ले और जिला प्रशासन को भेज दें। जिला प्रशासन हर सप्ताह चयनित लोगों को सम्मानित करेगी। बता दें कि डीसी छवि रंजन ने खुद मास्क के साथ सेल्फी लेकर hashtag Ranchi with mask campaign की शुरुआत की है। साथ ही बिना मास्क पहने घर से बाहर नहीं निकलने की अपील लोगों से की है। मैट्रिक इंटर संपूरक परीक्षा नवंबर के पहले हफ्ते तक। मैट्रिक व इंटर संपूरक परीक्षा 2020 के आयोजन की अनुमति मिल गई है। साथ ही अन्य आधा दर्जन लंबित परीक्षाएं भी होंगी। इन परीक्षाओं में राज्य के लगभग एक लाख विद्यार्थी सम्मिलित होंगे। परीक्षाएं दुर्गा पूजा के बाद नवंबर के पहले हफ्ते में हो सकती है। यह जानकारी झारखंड एकेडमिक काउंसिल जैक के अध्यक्ष डॉक्टर अरविंद प्रसाद सिंह ने दी है। उन्होंने कहा है कि परीक्षाओं की तिथि इसी माह घोषित कर दी जाएगी।
fast track court के माध्यम से दोषियों को सख्त सजा दी जाए मुख्यमंत्री। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने दुमका में 12 साल की बच्ची के साथ सामूहिक दुष्कर्म के बाद हत्या किए जाने के मामले को गंभीरता से लिया है। मुख्यमंत्री ने पुलिस महानिदेशक को उक्त मामले में संज्ञान लेकर सख्त कार्रवाई करते हुए सूचित करने का निर्देश दिया। साथ ही सभी जिला प्रशासन एवं जिला पुलिस को ऐसे घृणित मामलों की जांच कर fast track court के माध्यम से दोषियों को सख्त से सख्त सजा दिलाने का आदेश दिया है। बाबा मंदिर में पंद्रह दंडाधिकारी और 250 जवान की प्रतिनियुक्ति। डीसी देवघर कमलेश्वर प्रसाद सिंह ने बाबा मंदिर आने वाले श्रद्धालुओं की सुविधा, सुरक्षा और विधि व्यवस्था को दुरुस्त बनाए रखने के उद्देश्य से पंद्रह दंडाधिकारी और 250 से अधिक जवानों की प्रतिनियुक्ति की है। उन्होंने बाबा मंदिर में तीन पालियों में दंडाधिकारियों व पुलिस कर्मियों की तैनाती की है। प्रथम पाली प्रातः पाँच से दस, जबकि द्वितीय पाली साढ़े नौ से दो, वहीं तृतीय पाली शाम छः से साढ़े आठ बजे तक की गई है। गिरिडीह में महिला और तीन बच्चों को मारने के मामले की सीआईडी जांच शुरू। गिरिडीह में महिला और तीन नाबालिग की सनसनीखेज हत्या की जांच सीआईडी ने टेक ओवर कर ली है। बता दें कि झारखंड हाई कोर्ट ने मामले की जांच में गिरिडीह पुलिस की भूमिका गलत पाते ही सीआईडी से जांच का आदेश दिया था। झारखंड हाई कोर्ट के आदेश पर सीआईडी के रांची क्राइम ब्रांच प्रभारी डीएसपी मोहम्मद नेहालुद्दीन को जांच का जिम्मा दिया गया है। झारखंड के बासठ दशमलव आठ जीरो प्रतिशत बच्चे नीट परीक्षा में सफल रहे। नेशनल टेस्टिंग एजेंसी की ओर से शुक्रवार को राष्ट्रीय पात्रता सह प्रवेश परीक्षा नीट का परिणाम जारी किया गया है। इस बार परीक्षा में झारखंड के बासठ दशमलव आठ जीरो छात्र सफल रहे। यह परिणाम पिछले साल की तुलना में बेहतर है। पिछले साल साठ दशमलव आठ एक फीसदी छात्र इस परीक्षा में सफल हुए थे। झारखंड कैबिनेट की बैठक में सैंतीस प्रस्ताव को मंजूरी। राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम से आच्छादित राज्य के संतावन दशमलव एक लाख परिवार को सोना सोबरन धोती साड़ी वितरण योजना के तहत दस रुपए में धोती साड़ी दी जाएगी। इससे संबंधित प्रस्ताव को शुक्रवार को झारखंड कैबिनेट ने अपनी मंजूरी दे दी है। बता दें कि इसके तहत एक साल में दो धोती या लुंगी अथवा दो साड़ी देने की मंजूरी दी गई है। इसके साथ ही jpsc और jssc की ओर से ली जाने वाली परीक्षाओं में आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए 40 फीसदी कट ऑफ को मंजूरी दी गई। झारखंड राज्य बंदोबस्त सेवा शर्त नियमावली को मंजूरी दी गई। जिला स्तर पर राज्य के 80 विद्यालयों को उत्कृष्ट तथा प्रखंड और पंचायत स्तर पर चौवालीस सौ सोलह विद्यालयों को आदर्श बनाया जाएगा। इस योजना में पाँच साल में एक हजार पचासी करोड़ रुपए खर्च होंगे। झारखंड में चार सौ तिहत्तर नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो रांची से 130, बोकारो 30, चतरा 6, देवघर 23, धनबाद 28, दुमका 3, पूर्वी सिंहभूम सत्तावन, गढ़वा 10, गिरिडीह व गोड्डा 9 9, गुमला 18, हजारीबाग 7, जामताड़ा 2, खूंटी 12, कोडरमा 10, लातेहार 3, लोहरदगा 18, पलामू 19, रामगढ़ 32, साहिबगंज 5, सरायकेला 3, सिमडेगा 22 व पश्चिमी सिंहभूम से 17 मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या पंचानवे हज़ार चार सौ पच्चीस है, जबकि अठासी हज़ार अंठावन लोग स्वस्थ हुए और आठ सौ तेईस की मृत्यु हो गई।
भारत में कुल संक्रमितों की संख्या चौहत्तर लाख तीस हज़ार छः सौ पैंतीस है, जबकि पैंसठ लाख इक्कीस हज़ार छः सौ चौंतीस लोग स्वस्थ हुए और एक लाख तेरह हज़ार बत्तीस की मृत्यु हो गई। भारत में नए केस बासठ हज़ार एक सौ चार मिले हैं, जबकि सत्तर हज़ार तीन सौ छियासी लोग स्वस्थ भी हुए हैं। झारखंड में शुक्रवार को चार की मौत हुई है, जो बोकारो, देवघर, धनबाद व गढ़वा से एक एक की मौत हुई है। शुक्रवार को 818 मरीज स्वस्थ हुए हैं। एक्टिव केस इस प्रकार हैं। रांची बाईस सौ उनहत्तर, पूर्वी सिंहभूम तेरह सौ उनचास, बोकारो तीन सौ पैंतीस, धनबाद दो सौ अड़सठ, सरायकेला दो सौ सड़सठ, खूंटी दो सौ सात, कोडरमा एक सौ अठासी, हजारीबाग एक सौ सतासी, गुमला एक सौ तिरसठ, रामगढ़ एक सौ चालीस, पश्चिमी सिंहभूम एक सौ बयालीस, दुमका एक सौ उन्नीस, लातेहार एक सौ तेरह, सिमडेगा एक सौ आठ, चतरा तिरानवे, पलामू इक्यासी, देवघर अस्सी, जामताड़ा अठहत्तर, गोड्डा सतहत्तर, गढ़वा तिहत्तर, पाकुड़ साठ, गिरिडीह उनसठ, साहेबगंज तैंतालीस, लोहरदगा से अड़तीस मरीज राज्य में फिलहाल एक्टिव हैं। सरकार बोली, झारखंड में नहीं बिक रहा गुटखा। गुटखा पर प्रतिबंध लगाए जाने को लेकर फरियाद फाउंडेशन के द्वारा झारखंड उच्च न्यायालय के समक्ष जनहित याचिका दायर कर राज्य में खुलेआम गुटखा बिक्री पर प्रतिबंध लगाए जाने की मांग की थी। इस मामले पर शुक्रवार को सुनवाई करते हुए माननीय मुख्य न्यायाधीश डॉक्टर रवि रंजन एवं न्यायमूर्ति सुजीत नारायण प्रसाद की खंडपीठ ने राज्य सरकार के खाद्य एवं सुरक्षा सचिव को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से उपस्थित रहने का निर्देश दिया था। बता दें कि सुनवाई के दौरान राज्य सरकार के द्वारा दायर किए गए जवाब में गुटखा पर पूर्ण प्रतिबंध बताए जाने को माननीय खंडपीठ ने आश्चर्यजनक बताया और अविलंब अपने कर्मचारी को बाजार भेजकर गुटखा के कुछ नमूने मंगाकर अधिकारी को दिखाया और पूछा कि यह किस प्रकार का प्रतिबंध है। डीवीसी बकाया में झारखंड को बड़ा झटका, केंद्र ने वसूले चौदह सौ सत्रह दशमलव पाँच जीरो करोड़। केंद्रीय ऊर्जा मंत्रालय ने दामोदर घाटी निगम के बिजली बकाया भुगतान के मामले में झारखंड को जोर का झटका दिया है। पूर्व में दिए गए अल्टीमेटम की मियाद खत्म होने के बाद मंत्रालय ने झारखंड के रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के खाते से चौदह सौ सत्रह दशमलव पाँच जीरो करोड़ वसूलने का आदेश दिया है। यह बकाये की पहली किस्त है और बकाये की पूरी राशि छप्पन सौ आठ दशमलव तीन दो करोड़ रुपए है। दिसंबर से ओटीपी आने के बाद ही मिलेगा गैस सिलेंडर, मोबाइल नंबर करे रजिस्टर्ड। दिसंबर से ओटीपी आने के बाद ही उपभोक्ता को गैस सिलेंडर मिलेगा। इसके लिए सभी गैस एजेंसी को आदेश जारी कर दिया गया है। बता दें कि जोड़ा फाइट इंडिया गैस एजेंसी का कहना है कि इसके लिए आदेश आ चुका है, मेन पेपर अब तक नहीं मिला है, नहीं तो नवंबर से ही नई व्यवस्था शुरू हो जाती। बता दें कि ओटीपी से गैस सिलेंडर मिलने से कालाबाजारी पर रोक लगेगी। रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर से ही गैस का नंबर मिलेगा। सांसद संजय ने केंद्रीय पर्यटन मंत्री से की मुलाकात। रांची के सांसद संजय सेठ ने शुक्रवार को दिल्ली में केंद्रीय राज्य मंत्री पर्यटन एवं संस्कृति प्रहलाद सिंह पटेल से मुलाकात की। साथ ही उनके साथ बैठकर रांची लोकसभा क्षेत्र के अंतर्गत पर्यटन के विकास के लिए विस्तार पूर्वक चर्चा की।
गुटखा बिक्री पर रोक लगाने के लिए पुलिस ने की छापेमारी। रामगढ़ जिला में अवैध तरीके से बिक रहे गुटखा, सिगरेट आदि की बिक्री पर रोक लगाने के लिए सघन छापेमारी की गई। एसपी प्रभात कुमार के निर्देश पर रामगढ़ शहर के अलावा मांडू, भुरकुंडा, पतरातू, गोला थाना क्षेत्र में छापेमारी की गई। इस संबंध में एसपी ने बताया कि राज्य सरकार द्वारा गुटखा की बिक्री पर रोक लगा दी गई है। इसके अलावा उसके संग्रहण और ट्रांसपोर्ट पर भी पूरी तरीके से पाबंदी है। लोहरदगा डीसी ने की खनन टास्क फोर्स की बैठक। लोहरदगा उपायुक्त दिलीप कुमार की अध्यक्षता में शुक्रवार को खनन टास्क फोर्स की बैठक आयोजित हुई। बैठक में उपायुक्त ने अवैध रूप से बालू का उठाव को रोकने के लिए गठित टास्क फोर्स को निर्देश दिया कि अभी भी नदियों से अवैध रूप से बालू के उठाव की सूचना आ रही है, इस दिशा में व्यापक कार्रवाई करे। पलामू में भाजपा महिला मोर्चा ने आक्रोश प्रदर्शन किया। राज्य में नाबालिग बच्चियों एवं महिलाओं के साथ लगातार बढ़ते सामूहिक दुष्कर्म एवं हत्या के विरुद्ध शुक्रवार को भाजपा महिला मोर्चा पलामू द्वारा आक्रोश विरोध प्रदर्शन किया गया। गीता भवन से छह मुहान चौक तक कैंडल मार्च निकालकर छह मुहान चौक पर मुख्यमंत्री Hemant Soren का पुतला भी दहन किया गया। संकट के समय में राशि काट लिया जाना दुर्भाग्यपूर्ण, रामेश्वर उरांव। झारखंड के वित्त तथा खाद्य आपूर्ति मंत्री रामेश्वर उरांव ने केंद्र सरकार के निर्देश पर आरबीआई द्वारा डीवीसी की बकाये का किस्त 1417 करोड़ रुपए राज्य सरकार के खाते से काट लिए जाने की कार्रवाई को पूरी तरह से गलत और नाजायज बताया है। उन्होंने केंद्र सरकार की इस कार्रवाई को गैर भाजपा शासित राज्यों के साथ सौतेलापूर्ण व्यवहार करार दिया है। भाजपा प्रतिनिधिमंडल नाबालिग से दुष्कर्म पीड़ित परिवार से करेंगे मुलाकात। दुमका के रामगढ़ एवं साहिबगंज के बरहेट विधानसभा अंतर्गत रांगा में हुई नाबालिग की रेप और हत्या किए जाने की घटना को लेकर भाजपा का प्रतिनिधिमंडल प्रदेश अध्यक्ष सांसद दीपक प्रकाश के निर्देशानुसार 17 अक्टूबर को 8 बजे पूर्वाह्न रामगढ़ दुमका एवं 1 बजे अपराह्न बरहेट साहिबगंज दोनों मृतकों के परिजनों से मुलाकात करेगा। देवघर नगर निगम भवन का उद्घाटन 17 को करेंगे मुख्यमंत्री। नवनिर्मित भव्य एवं आकर्षक देवघर निगम भवन का उद्घाटन मुख्यमंत्री Hemant Soren करेंगे। बता दें कि उद्घाटन आज शनिवार को दिन में एक बजे किया जाएगा। देवघर नगर निगम का नया भवन न सिर्फ झारखंड बल्कि पूर्व भारत का सबसे भव्य एवं आकर्षक है। बता दें कि नगर निगम भवन का परिसर पचासी हजार नौ सौ तिरानवे दशमलव नौ दो वर्ग फीट में है। jharkhand high court ने बच्चों की तस्करी करने के आरोपियों पर कार्रवाई की जानकारी सरकार से मांगी है। स्वतः संज्ञान लिए मामले की सुनवाई करते हुए chief justice doctor Ravi Ranjan और जस्टिस सुजीत नारायण प्रसाद की अदालत ने सरकार को इसका विस्तृत ब्यौरा देने को कहा है। सरकार को यह बताने को कहा गया है कि अब तक कितने आरोपी पर कार्रवाई की गई है। सरकार से 4 दिसंबर तक विस्तृत रिपोर्ट देने का निर्देश अदालत ने दिया है।
घंटी आधारित सहायक प्राध्यापकों को मिलेगा न्यूनतम तीस हजार। उच्च तकनीकी शिक्षा एवं कौशल विकास विभाग की ओर से पत्र जारी कर राज्य के सभी विश्वविद्यालयों के कुलपतियों को घंटी आधारित शिक्षकों का मानदेय भुगतान करने को कहा गया है। पत्र में कहा गया है कि कोविड नाइन्टीन के कारण लॉकडाउन के बाद कक्षाएँ संचालित नहीं हो पाई, इसके कारण घंटी आधारित शिक्षकों को काफ़ी कठिनाई हुई है। विभाग के प्रधान सचिव शैलेश कुमार सिंह ने कहा कि इसको देखते हुए प्रावधानों के अंतर्गत यथासंभव इन शिक्षकों को इतनी कक्षाएँ दी जाए कि उन्हें प्रति माह न्यूनतम तीस हजार मानदेय का भुगतान हो सके। पेड़ा उद्योग को जियो टैगिंग से जोड़े डीसी। देवघर उपायुक्त कमलेश्वर प्रसाद सिंह की अध्यक्षता में देवघर जिला अंतर्गत नए उद्योग धंधों के संभावनाओं एवं उनके निर्यात संवर्धन को लेकर समीक्षा बैठक का आयोजन शुक्रवार को किया गया। इस दौरान उपायुक्त ने जानकारी दी कि देवघर जिला अंतर्गत कई तरह के लघु एवं कुटीर उद्योग, पेड़ा उद्योग, लोहारगिरी उद्योग, कालीन उद्योग, फूलों की खेती आदि संचालित है। उन्हें और बेहतर करते हुए उनके गुणवत्ता में सुधार करने एवं उनके बाजारीकरण की आवश्यकता। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना सुझाव अवश्य दें। Thank you.